हे गाइस तो चलिए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि हम लोग कैसे अपने ग्राफ को मैट्रिक्स के अंदर रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास एक मैट्रिक्स है। अब यहाँ पे मैं अगर अपने वर्टेक्स ए को देखूँ तो हम लोग के ए के दो एजेस हैं बी और डी। तो यहाँ पे हम लोग अपने मैट्रिक्स के अंदर बी और डी पे वन वन कर देंगे और जिसके साथ एजेस नहीं है वहाँ पे हम लोग ज़ीरो कर देंगे। तो चलिए अपने बाकी का मैट्रिक्स का भी वर्टेक्स फिल कर देते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे बी का एज देखूँ तो बी का हम लोग का दो एजेस है ए और सी। और अगर मैं यहाँ पे अपने सी का एजेस देखूँ तो सी का हम लोग का दो एजेस है बी और डी। और अगर मैं अपने डी का देखूँ तो डी का हम लोग का एजेस है ए और सी। तो कुछ इस तरह हम लोग अपने ग्राफ को मैट्रिक्स के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.